हेलो, हाय, नमस्ते, आप सभी का स्वागत है on the Let's Crack UPSC CSE channel. मेरा नाम प्रतीक है और हम कंटिन्यू कर रहे हैं हमारे प्रीवियस सेशंस को जो तमिलनाडु बोर्ड की बुक से थे और हमने पिछले क्लासेस के अंदर शुरू किया था मिडिवल history. यस दोस्तों, अगर आपको पिछले सेशंस हमारे याद होंगे तो हमने तमिलनाडु बोर्ड की इंस्टीट्यूशंस की जो किताबें हैं उसके अंदर एंशिएंट history को खत्म किया हुआ है और उसके बाद हम लोग आज शुरू कर रहे हैं मिडिवल इंडिया को। खैर मिडिवल इंडिया के अंदर भी हम लोग काफी टॉपिक्स के ऊपर कवर कर चुके थे। जैसे अगर आपको पिछला क्लास याद होगा तो I had discussed about the early medieval India and with respect to the early medieval India I have already covered about the period when the invasions on India had started taking place. And with respect to the foreign invasions, अगर आपको याद होगा तो हमने 750 से 1000 तक का पीरियड पढ़ा था और 1000 से लेके हमने 1200 तक के पीरियड को भी समझने की कोशिश की थी। सबसे पहले इन्वेजन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अर्ली मिडिवल के अंदर पढ़ाया था कि कैसे अरब इन्वेजन ऑफ सिंध हुआ सर, ओके। और ये होता है करीबन 712 के अंदर, in 712 CE the Arab invasion of Sindh will take place. Over a period of time we will see the Ghaznavid invasion of India will take place, है ना। एंड गजनी करीबन 17 दफा भारत के ऊपर आक्रमण करता है in between a time span of 1000 to 1025। And finally कल के क्लास के अंदर हमने आपको समझने की, समझाने की कोशिश की थी कि कैसे घुरिड इन्वेजन ऑफ इंडिया हुआ। घुरिड यानी कि मोहम्मद घोरी जो था वो कैसे भारत के ऊपर आक्रमण करेगा और अपना दबदबा एस्टेब्लिश करेगा। यहां से शुरुआत होती है दिल्ली के सल्तनत की सर, ओके। दिल्ली के सल्तनत का मतलब यह है कि दिल्ली के जो सुल्तान थे वो अपनी डायनेस्टी को एस्टेब्लिश करेंगे, they will be establishing then dynasty over a period of time. तो इसके सेंट्रिक हमने पिछले क्लास के अंदर चर्चा की थी, बहुत विस्तृतपन से हमने डिस्कशंस किए थे और आपको बताने की कोशिश की थी कि क्या हो रहा है सर, ओके। यहां से ही हम लोग आज के क्लास के अंदर ये देखेंगे कि जब घुरी का इन्वेजन हुआ तब rajput डायनेस्टीज क्या कर रही थी and we will see the Rajput dynasties क्यों डिक्लाइन के ऊपर चली जाती है। तो पिछला क्लास अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको घुरिड इन्वेजन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बताने की कोशिश की थी कि भारतीय इतिहास के अंदर दो लड़ाइयां बहुत प्रोमिनेंट रही है, एक तो तरेन की लड़ाई और दूसरी थी पानीपत की लड़ाई। एंड मैंने आपको बताया था कि तरेन की लड़ाई का इंपॉर्टेंस क्या था, क्योंकि तरेन एक ऐसी लड़ाई थी जहां rajput डायनेस्टीज के अंतर्गत prithviraj chauhan लड़ाई हारते हैं या उनको हरवाया जाता है by Jaichand. And eventually we will see कि मोहम्मद घोरी जो है वो अपना दबदबा एस्टेब्लिश करेगा। तो आज कंटिन्यू करेंगे prithviraj chauhan के पॉइंट ऑफ व्यू से, हम ये देखने की कोशिश करेंगे the history of the Rajput dynasties और हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो rajput डायनेस्टीज है उनका एंड कैसे हुआ sir, okay. We will also try to see कि how the Delhi Sultanate प्रिसाइसली दिल्ली सल्तनत के अंदर जो गुलाम वंश है यानी कि स्लेव डायनेस्टी है, इसकी सत्ता कैसे आई, ये पावर के ऊपर कैसे है, इसके पीछे की हिस्टोग्राफी या इतिहास हमको क्या बताता है सर। ओके, तो without wasting much of your time मैं आपको फिर से वेलकम करता हूं on the Let's Crack UPSC CSE। मेरा नाम pratik nayak है, मैं history आर्ट एंड कल्चर पिछले 10 साल से पढ़ा रहा हूँ। मैं history को बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवली जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से और साथों साथ ऑप्शनल के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ट्रीट करता हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ। और इनफैक्ट मैं आपको वेलकम करता हूँ हमारे unacademy एप्लीकेशन के ऊपर। अभी unacademy के एप्लीकेशन अगर आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो आपको 50% ऑफ मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, 50% ऑफ है। आप ये कोड यूज कर सकते हो पीएन लाइव। एप्लीकेशन की खासियत ये है कि इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स आपको पढ़ाएंगे। मैं history जैसे पढ़ाऊंगा वैसे ही economy, polity, geography, environment, C SET, optional including your prelims and the mains test series, everything will be covered. आपको लेक्चर्स विद पीपीटी मिलेंगे, टेस्ट सीरीज मिलेगी, नोट्स मिल जाएगी, प्रीलिम्स और मेंस की कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज मिलेगा। ये 50% है अगर आपने अभी ये कोड को यूज किया पीएन लाइव। मेरी नई बैच वर्ल्ड history के ऊपर शुरू हो रही है, खास करके आप में से जो भी लोग फाउंडेशन करना चाह रहे हैं, 2024 के लिए तैयारी करना चाह रहे हैं, तो I would suggest this is the perfect time to start and join the classes, क्योंकि इसके बाद जैसे जैसे प्रीलिम्स का माहौल नजदीक आएगा वैसे वैसे बहुत दिक्कत आएगी। और अगले महीने से I will also be launching the comprehensive course on ancient and medieval history. प्राचीन और मध्यकालीन इतिहास के ऊपर भी मेरा कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स आएगा, तो जरूर से इसका लाभ उठाइएगा। नई बैचेस हमारी आ गई है, आरंभ बैच, जहां आप ज्वाइन कर सकते हो ये कोड को यूज करके पीएन लाइव। 17 तारीख से हम ये शुरू किया था, या 25 तारीख से हम लोग शुरू कर रहे हैं ये आरंभ बैच को, नई वाली। और इसमें भी टॉप एजुकेटर्स आपको कंट्री के मिलेंगे, आपको मेंटरशिप भी मिलेगी अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हो सर, ठीक है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का फायदा ये होगा कि आपको एक मेंटर अलॉट किए जाएंगे, ये मेंटर आपको हेल्प करेंगे इन योर प्रिपरेशन। बाकी आप हिंदी मीडियम में भी क्लास को एनरोल कर सकते हो। हमारे बैचेस की खासियत ये है कि आप इंग्लिश और हिंदी कोई भी भाषा के अंदर तैयारी करिए सर, ठीक है। हम आपको कॉम्प्रिहेंसिव बैचेस देंगे, इनफैक्ट इंग्लिश स्पेसिफिक बैचेस भी देंगे, हिंदी स्पेसिफिक बैचेस भी मिलेगी और आपको इंग्लिश बैचेस भी मिलेगी, जैसे अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो वन सब्सक्रिप्शन ऑल क्लासेस, आप कोई भी बैच को कितनी भी बार देख सकते हो, कितने भी एजुकेटर्स के क्लासेस को आप एनरोल कर सकते हो, आप इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स के पॉइंट ऑफ से भी पढ़ाई कर सकते हो। तो जरूर से जुड़िए हमारी, कुछ नहीं तो आप टेस्ट सीरीज लगवा सकते हो हमारी। ये टेस्ट सीरीज आपको प्रीलिम्स और मेंस के हिसाब से बहुत हेल्प करेगी। एंड अभी ये 3 सितंबर से टेस्ट शुरू हो रही है, अगर आप ये कोड यूज करोगे पीएन लाइव आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिलेगा। कुछ नहीं तो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर आइए और एवरी संडे ये कॉम्बैट की टेस्ट दीजिए। अब ये क्या है कॉम्बैट दोस्तों, तो 50 क्वेश्चंस आपको 60 मिनट्स में अटेम्प्ट करना है। ये लाइव टेस्ट होती है, लाइव रैंकिंग के साथ, ओके। और अगर आपने इसमें अच्छा रैंक स्कोर किया, क्योंकि इसमें कॉम्पिटिटिव रैंकिंग होगी, आपके साथ हजारों बच्चे और भी दे रहे होंगे और आपको बहुत लाभ मिलेगा। आप इसमें से मैकबुक या बीबीसी की आईपैड या अमेजॉन के वाउचर जीत सकते हो, स्कॉलरशिप मिल सकती है। कुछ नहीं तो आपको अपना स्टेटस समझ में आएगा कि आप कहाँ पे खड़े हुए हो सर। खैर, बाकी कोई भी क्वेरी हो तो you can call on this number eight five eight five eight five eight five eight five. हमारी टीम आपको हेल्प करने के लिए तैयार रहेगी। ये कोड को जरूर से यूज करिएगा, PN LIVE for maximum discount दोस्तों, है ना। तो ये कोड है, this is your entry point to unacademy I would say. इसका लाभ उठाइए और जरूर से हमारे साथ आइए सर। खैर, चलते हैं हम लोग तुर्किश इन्वेजन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। और पिछले क्लास के अंदर मैंने आपको घूर के बारे में बताया था और घूर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको समझाने की कोशिश की थी कि मोहम्मद घूरी जो था उसने किस दृष्टिकोण से भारत के ऊपर आक्रमण किया सर, ठीक है। तो अगर आपको पिछले सेशंस याद होंगे तो we had already covered about the history of Muhammad Ghor और मैंने आपको बताया था कि घूर कौन हुआ करता था सर, ठीक है ना, समझे। तो Muizzuddin Muhammad of Ghori dynasty sir, है ना, they were actually the slaves of the Ghazni dynasty, but with the decline of the Ghazni dynasty we will see the Ghorids come to power sir, ठीक है। तो उसके बाद ये जो घोरी डायनेस्टी है वो पावर के ऊपर आई। हमने ये भी समझने की कोशिश की थी कि ये घोरी जो है ये 1190s के आजू बाजू में पंजाब और वहां के एरिया को कंसोलिडेट करेगा। इनफैक्ट अगर आपको पिछला क्लास याद होगा तो मैंने आपको ये भी समझाने की कोशिश की थी कि ये जो घुर डायनेस्टी है ये भारत में, उत्तर भारत में जब तरेन की लड़ाई जब हो रही थी, ये तरेन की लड़ाई के पहले भारत में गुजरात की तरफ आया था सर, ठीक है। So while coming from Afghanistan he decided to come towards Gujarat और वो गुजरात में आया और उसको 1178 के अंदर पहली मार पड़ी in the battle of Kayadara sir, ठीक है ना, समझे। ये कयादरा में गुजरात की एक क्वीन हुआ करती थी नायिका देवी सर, ओके है ना। पिछले क्लासेस के अंदर मैंने आपको बताया था कि घोरी का जब गुजरात में भारत एंट्री होती है सर, ओके, तो उसकी कयादरा के अंदर लड़ाई होती है नायिका देवी के पास sir, okay. Naika Devi used to be the queen of the, uh, Solanki dynasty, जो भीमदेव टू करके राजा थे उनकी मदर हुआ करती थी और उन्होंने घोरी को हराया सर, ओके। उसके बाद घोरी कंटिन्यूअसली भारत में आता रहा। उसने 1190s तक आते आते पंजाब को कंसोलिडेट किया और उसने जब पंजाब को कंसोलिडेट किया तो उसकी लड़ाई prithviraj chauhan के साथ हो गई सर, ठीक है। और यही लड़ाई के पॉइंट ऑफ व्यू से पिछले क्लास के अंदर मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि कैसे तरेन की लड़ाई होती है। ये दो लड़ाई थी 1191 के अंदर फर्स्ट बैटल ऑफ तरेन होती है। फर्स्ट बैटल के अंदर याद रखेगा कि घोरी हार जाता है, घोरी को पराजय होगा, Ghori will not be able to win sir, okay. Again 1192 के अंदर हमें देखने को मिलता है कि सेकेंड बैटल ऑफ तरेन हुई, तरेन को लेके दूसरी लड़ाई होती है। And in this second battle of Tarain we will see कि Ghori will be winning because of a treachery done by a Rajput king called as Jaichand sir, okay. तो ऐसा कहते हैं कि जयचंद करके एक राजा हुआ करते थे। ये जयचंद की prithviraj chauhan के साथ नहीं बनती थी। Jaichand did not had good relations with Prithviraj Chauhan and that is one of the reasons he acted in a very treacherous way and over a period of time Prithviraj Chauhan हार गए। prithviraj chauhan हारने के बाद कहानी आगे चलती है और 1194 के अंदर घोरी ने कन्नौज के ऊपर आक्रमण किया और कन्नौज के ऊपर आक्रमण करने के बाद उसने जयचंद को ही हरा दिया सर, ओके।
तो हमें ये कहा जाता है कि भाई आप जो खड्डा खोदते हो उसमें आप गिरोगे सर। ओके, कर्म किसी को नहीं छोड़ता है। जयचंद के साथ भी यही हुआ। जयचंद ने prithviraj chauhan के साथ गद्दारी की, अपने पॉलिटिकल एम्बिशंस और अपने सोशियो कल्चरल इश्यूज को उसने सेट करवाने के लिए prithviraj chauhan की वीकनेसेस बता दी और वही परिणाम जयचंद के साथ खुद भी हुआ, क्योंकि Jaichand could not win over and eventually we will see कि जयचंद की हालत इतनी खराब हो गई कि 1194 में घोरी उसको पराजित कर देगा। घोरी उसके बाद अपने दो सेनापतियों को भेजता है सर, याद रखना सर, ओके ना समझे। तो 1191-92 के अंदर आपको तरेन की लड़ाई देखने को मिलेगी। ये तरेन की लड़ाई के अंदर घोरी का दबदबा, उसके बाद घोरी कन्नौज के ऊपर जीता 1194 के बाद। एंड वी विल सी कि घोरी का ही एक सेनापति बंगाल की तरफ आएगा सर, ठीक है। और हमें देखने को मिलता है कि बाय ट्वेल्व हंड्रेड्स बख्तियार खिलजी करके एक सेनापति था। क्या नाम था? बख्तियार खिलजी। ये जो बख्तियार खिलजी था, इसने भारत की और खास करके ईस्ट इंडिया की जो बची कुची डायनेस्टीज थी इनको भी खत्म कर दिया sir. Okay, so Bakhtiyar Khilji will be entering in the eastern part of the country. He will be consolidating the base of the Ghurid power in the eastern part, precisely the region of Bihar and Bengal. अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी होगी तो ये वही बख्तियार खिलजी है जिसने नालंदा जैसी संस्थाओं को तोड़ दिया सर। ओके, क्योंकि ये विदेशी आक्रमण ऐसे हो रहे थे जहां इन आक्रमणताओं को लग रहा था, द इन्वेडर्स वर थिंकिंग कि by taking over the institutions of the country they will be able to take over the political and the social powers in this country sir. Okay, कोई भी देश को, कोई भी सभ्यता को तोड़ना है तो उनकी संस्थाओं को टारगेट करिए। संस्थाओं के अंदर धार्मिक संस्थाओं का अपना महत्व है, शैक्षणिक संस्थाओं का अपना महत्व है। इसके लिए temples and educational institutions were first targeted. In fact Bharat के अंदर टेम्पल्स जो थे या बौद्ध मठ हुआ करते थे, वहां धर्म के साथ साथ शिक्षा भी दी जाती थी। Education and religion both were correlative, both were actually imparted. और ये दोनों की दोनों इंपार्टमेंट जिस तरह से हो रही थी उसमें हमको बड़ी मात्रा के अंदर शोषण देखने को मिलेगा सर, ठीक है। तो बख्तियार खिलजी की कहानी आपको पता होनी चाहिए, नालंदा की कहानी पता होनी चाहिए, विक्रमशिला करके जो यूनिवर्सिटी थी, ये विक्रमशिला करके यूनिवर्सिटी को भी इन्होंने तोड़ दिया और आज के बिहार बंगाल के ऊपर स्थापना की। ये गोरी ही था, उसका एक और सेनापति था जिसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक सर। ओके, ये कुतुबुद्दीन ऐबक घोरी के लिए काम करता है उत्तर भारत के अंदर, और ये कुतुबुद्दीन ऐबक ही घोरी के बाद अपने आप को इंडिपेंडेंट करेगा और वो अपने आप की एक नई डायनेस्टी यानी कि स्लेव डायनेस्टी की शुरुआत करता है। तो कहानी आपको यहां से देखने को मिलती है कि घोरी के आक्रमण के बाद उसी के ही गुलाम, है ना, स्लेव्स हमको देखने को मिलेंगे। ये अपने आप को इंडिपेंडेंट करते हुए अपनी नई डायनेस्टी की शुरुआत करते हैं जिसे हम लोग कहते हैं स्लेव डायनेस्टी सर। ओके, आज के क्लास के अंदर हमें दो चीजें पढ़नी है।
पहली चीजें पढ़नी है वो है कि why the Ghori had a success sir, है ना, समझे। घोरी को क्यों सक्सेस मिलती है सर, है ना, समझे, गेटिंग अ पॉइंट, ओके। तो वी विल सी कि घोरी के पीछे के सक्सेस के कारण क्या-क्या है। Will also try to see the Rajput periods in the Indian history, क्योंकि ये जो राजपूत डायनेस्टीज थी ये क्यों घोरी के सामने पराजय हो गया सर, ओके। तो अगर आप थोड़ा बहुत याद करिए अभी के या पिछले क्लासेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो हमने आपको बताया था कि भारत के अंदर ये जो राजपूत डायनेस्टीज है they were scattered and they were politically quite fragmented sir, okay. And we will see कि they had multiple issues going on with each other sir, okay. So within the Rajput dynasties, if you are able to recall, Gujarat was ruled by a dynasty called as the Solanki dynasty, sir, okay. When the Ghorid invasion took place, the Solankis were able to repel off first time. जब 1178 के अंदर इन्होंने घोरी को हराया भी था sir, okay. Over a period of time हमें देखने को मिलता है कि आज का अजमेर वाला रीजन है जहां हमें देखने को मिलता है कि चौहान डायनेस्टी रूल कर रही है। वी विल सी कि आज के दिल्ली वाले रीजन के अंदर हमें तोमर डायनेस्टी देखने को मिलेगी सर, ओके। हमें सेंट्रल इंडिया के अंदर परमार डायनेस्टी देखने को मिलती है। हमें यह भी देखने को मिल रहा है कि आज के बुंदेलखंड वाले रीजन के अंदर चंडेल डायनेस्टी रूल करेगी। एंड आज का कन्नौज वाला जो विस्तार है, कन्नौज मतलब आज का यूपी वाला जो विस्तार है, वहां पे we will come to know a dynasty called as Garhwal और घड़ावालाज विल बी रूलिंग सर, ठीक है ना, समझे। ये सब के सब राजपूत डायनेस्टीज थे। घोरी के इन्वेजन के समय पे ये राजपूत डायनेस्टीज की स्थिति क्या थी सर, है ना, समझे, getting a point, okay. So at the invasion of Ghori what was the condition of India sir, ठीक है ना, समझे। कंडीशन ऑफ इंडिया का मतलब क्या है कि भारत के अंदर राजकीय परिस्थिति क्या हुआ करती थी जब घोरी का आक्रमण हुआ। तो ये जो राजपूत किंगडम्स थे इनके बीच में पॉलिटिकल यूनिटी का अभाव देखने को मिलेगा सर, ठीक है। और पॉलिटिकल यूनिटी का अभाव क्यों मिलेगा? क्योंकि ये जितने भी राजपूत डायनेस्टीज थे ये बड़े एम्बिशियस हुआ करते थे सर, है ना, समझे। इनकी सबकी अपनी स्थापना थी अपने एम्पायर बनाने की पॉइंट ऑफ व्यू से। And we will see that is one of the reasons ये सबके सब लोग अपना एम्पायर बनाना चाहते थे rather than having a united empire sir, ठीक है। तो हमें ये पता चल रहा है कि इनके बीच में कोऑर्डिनेशन नहीं था, इनके बीच में संघर्ष चल रहा था सत्ता को लेके। अब ये चीज आपको बहुत देखने को मिलती है कि जब जब भारत के अंदर या भारतीय इतिहास की जब हम बात करेंगे तो जब जब विदेशी आक्रांताओं का या फॉरेन इन्वेडर्स का या फॉरेनर्स की एंट्री हो रही है, हमें एक चीज बड़ी सिग्निफिकेंटली मिलेगी with respect to Indian history is that India was going through kind of a political, I would say, condition और पॉलिटिकल वीकनेसेस। आप देखिए मौर्यन पीरियड की मैं बात करूंगा, मौर्यस के पॉइंट ऑफ व्यू से हमको यह पता चलता है कि Mauryas had built up one of the biggest empires in India sir, ancient India के अंदर। मौर्यस का डिक्लाइन हुआ, पॉलिटिकल फ्रेगमेंटेशन है, मगध में शुंग डायनेस्टी निकल के आई, कण्व आए, नीचे दक्षिण में सतवाहनास का विकास होने की शुरुआत हुई, उड़ीसा कलिंग के अंदर खारवेल राजा निकल के आए, और उत्तर पश्चिम यानी कि आज के नॉर्थ वेस्ट इंडिया के अंदर से हमें ये पता चल रहा है कि फॉरेन इन्वेजन शुरू हुए, इंडो ग्रीक्स आ गए, सीथियंस आ गए, पार्थियंस आ गए, कुषाण आ गए, तो कंटिन्यूसली फॉरेनर्स की एंट्री आपको मिलेगी। वही की वही कहानी आपको आगे के पीरियड के अंदर भी मिलती है। Even in the further period you will find the same old story repeated. Okay, ये रिपीटेशन आपको देखने को मिला with reference to I I would say the post Gupta period. Gupta का पतन हुआ और उसी दौर के अंदर वीकनेसेस आने की शुरुआत होगी और हुन डायनेस्टी का आक्रमण होता है, हुन इन्वेजन ऑन इंडिया आपको मिलेगा। ये हुन इन्वेजन भी वी विल सी कि ऐसी कंडीशन में आ रहा था जहां पॉलिटिकल वीकनेसेस या पॉलिटिकल फ्रेगमेंटेशन थी। 1000 तक आते आते गजनी का आक्रमण हुआ, उसके पीछे का कारण था गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट। ये तीनों की तीनों डायनेस्टीज के बीच में पॉलिटिकल वीकनेसेस हो रही थी, इनके बीच में पॉलिटिकल फ्रेगमेंटेशन था। इन्होंने अपनी पूरी रिसोर्सेज कन्नौज को जीतने में लगा दी और नॉर्थ वेस्ट इंडिया को सेफगार्ड करने के लिए सोचा नहीं। और सिंगल पॉलिटिकल यूनिटी या सिंगल पॉलिटिकल एम्पायर ना होने के कारण विदेशी आक्रमण हुए और फिर हमारी यहाँ भारत की जो राजकीय परिस्थिति है वो डिक्लाइन में चली गई। वही चीज 1100 के बाद भी होती है। अब देखिए गजनी गोरी के बारे में मैंने आपको कल भी बताया था, history रिपीट्स इटसेल्फ। गजनी के आक्रमण के समय पे भी हमें देखने को मिल रहा था कि भारत में पॉलिटिकल वीकनेसेस है। गोरी के आक्रमण के अंदर भी हमको वही देखने को मिल रहा है कि पॉलिटिकल वीकनेसेस है। तो in both this period we will come to know there is a political weakness, and ये पॉलिटिकल वीकनेस है lack of political unity, lack of empire building approach and continuous infighting among the princely states और the kingdoms that were there sir. Okay, इनके बीच में जो इनफाइटिंग हुआ करती थी, ये इनफाइटिंग का लाभ अगर आप समझने की कोशिश करिए तो विदेशी लेगा सर। ओके, तो जब घोरी का आक्रमण हुआ तो <coughs> prithviraj chauhan जो चौहान वंश के राजा थे, जिन्होंने अजमेर के ऊपर से शासन करने की शुरुआत की थी, over a period of time ये prithviraj chauhan की बाकी सारे राजपूत शासकों के साथ आप देखोगे तो रिलेशनशिप को लेके प्लस माइनस होता रहा। प्लस माइनस होने का मतलब यह है कि when the battle of Tarain took place, there were certain Rajput dynasties who were supporting Prithviraj Chauhan, there were certain Rajput dynasties they were against. Okay, जैसे चंडेलों की बात करेंगे जो बुंदेलखंड में रूल करते थे, they were ruling from a place called as Khajuraho sir. Okay, Khajuraho सबको पता ही होगा, खजुराहो वाज अ प्लेस जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। इसके साथ साथ इनका एक और पुराना कैपिटल हुआ करता था जिसे हम लोग कहते हैं महोबा सर। ओके, ये दोनों के दोनों बुंदेलखंड में ही आए हुए हैं सर। ओके, आपको पूछा जा सकता है कि ये चंडेलों की इतिहास क्या रही है, जेजा भुक्ति के रूप में इनको पहचानते हैं सर, ठीक है ना, समझे। इनके ऊपर upsc ने पीटी में ऑलरेडी सवाल पूछा हुआ है। इनफैक्ट ये जो पीरियड है ना 1000 से 1200 तक का पीरियड, ये पीरियड upsc के लिए सबसे फेवरेट है आजकल प्रीलिम्स के अंदर से सर। ओके, और ये अलग अलग डायनेस्टीज के ऊपर से सवाल निकालता रहा है। So since the last few days या last few years question paper अगर आप समझिए तो हमें ये पता चल रहा है कि upsc भर भर के यहाँ से सवाल निकालेगा और ऐसे सवाल निकालेगा जो बड़े ट्विस्टिंग होंगे, बड़े फैक्चुअल हमको यहाँ से देखने को मिलेगा सर। गेटिंग पॉइंट ओके। तो वी विल सी दैट इस दृष्टिकोण से जब घुरी का आक्रमण हुआ और prithviraj chauhan ने जब लड़ाई की उसके सामने, तो prithviraj chauhan को सपोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी बहुत लिमिटेशंस थी सर। ओके, और इसी के कारण we will come to know कि prithviraj chauhan ने जब अपना एम्पायर बनाने की कोशिश की and when he went towards the Punjab region और वो दिल्ली को कंसोलिडेट करते हुए पंजाब की तरफ गए, तो घोरी ने कहा कि एक्ट नो चौलबे साहब, मैं नहीं स्वीकारूँगा तुमको यहाँ पंजाब की तरफ, क्योंकि पंजाब तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट था। अफगानों का ये मानना था कि Punjab is the backyard for the Afghan dynasties and the Afghan empires. आप देखिए नादिर शाह के पीरियड में भी यही होगा, अब्दाली के पीरियड में भी यही होगा। अहमद शाह अब्दाली ने भारत के ऊपर आक्रमण की और तीसरी पानीपत की लड़ाई की 1761 में, उसके पीछे का एक कारण था पंजाब। गजनी का आक्रमण पंजाब, घोरी का आक्रमण भी पंजाब। क्यों? क्योंकि पंजाब के अंदर एक आई हुई जगह है जिसका नाम था भटिंडा। यह भटिंडा को ही उस पीरियड के अंदर कहते थे ताराभिंड। और ये जो ताराभिंड है, ये ताराभिंड को जीतने को लेके इनकी संघर्ष हो रही थी। So the conflict was with respect to who will win over Bhatinda and Tarabhind, sir. Okay, it was a very important fort for Prithviraj Chauhan, क्योंकि इनका ये मानना था कि ये फोर्ट हमारा है, इसके ऊपर हमारा दबदबा होना चाहिए। घोरी कह रहा था कि मैं ना स्वीकारूं तुमको, क्योंकि ये तो हमारा विस्तार है सर। ओके, क्योंकि घोरी का साम्राज्य बन चुका है उस दौर के अंदर। तो इन दृष्टिकोण से इनके बीच में पॉलिटिकल वीकनेसेस होना, इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होना, पंजाब एक ऐसा एरिया है जो बफर जोन के बीच में था between the Indian dynasties and the foreign dynasties. हमेशा याद रखना कि जिस दिन पंजाब गया है उस दिन दिल्ली की जो गद्दी है वो कमजोर हुई है सर, ठीक है, क्योंकि भारत में ट्रेडिशनल जो फॉरेन इन्वेजन्स हुए हैं वो नॉर्थ वेस्ट इंडिया से हुए हैं। आप इंडिया की history के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखिए तो we will see every time whenever a foreign invasion takes place it is via the region of north west India only. And ये नॉर्थ वेस्ट में खैबर पास करके एक जगह बहुत ही प्रोमिनेंटली आपको मिलेगी ऐतिहासिक रूप से, जहाँ विदेशी आक्रमणों का प्रभाव सबसे ज्यादा रहा है। तो हमें इसकी कहानी पता होनी चाहिए, हमें इसका बैकग्राउंड पता होना चाहिए कि किन परिस्थितियों में under which circumstances the Ghurid invasion will take place sir. Getting on point okay. तो कहानी आपको ये देखने को मिलती है कि घोरी की जब हम लोग इतिहास देखते हैं और घोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम लोग हिस्टोरिकल सेंस में देखेंगे तो घोरी ने सबसे पहले रीजन कैप्चर करने शुरू किए सर। ओके, एंड उसने वहाँ पे अपना एस्टेब्लिशमेंट किया अफगानिस्तान में। ये अफगानिस्तान करते करते we will over see over period of time उसकी सेना में बहुत लोग जुड़ने की शुरुआत होती है sir. Getting on point okay.
तो what do we see from the historical point of view and from the history when we try to understand, तो 1175 के अंदर घोरी ने सबसे पहले मुल्तान को जीतने की कोशिश की, या मुल्तान से पहले भी अगर आप समझने की कोशिश करिए तो Ghori over a period of time we will see कि पंजाब के ऊपर अपना एस्टेब्लिशमेंट करने की कोशिश करेगा सर, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो मुइजुद्दीन घोरी की इंटेंशन क्या थी सर, ओके। तो यू, ये तमिलनाडु बोर्ड की बुक कहती है कि if the Ghaznavid invasions were intended for loot, the Ghurid enlarged their scope to establish garrison towns to ensure regular flow of plunder and tribute. Garrison towns का मतलब है कि अपना कैंटोनमेंट बनाना, अपनी फोर्ट बनाना और फोर्ट बना के अपने आप को एस्टेब्लिश करना, कंसोलिडेट कर देना। गजनी और घोरी के आक्रमण के अंदर मैंने आपको कल के क्लास के अंदर भी बताया था कि गजनी का आक्रमण खाली लूटफाट के पॉइंट ऑफ व्यू से था, घोरी का आक्रमण जो है वो कैसे है, अपने आप को कंसोलिडेट करने के लिए, एम्पायर बनाने के लिए और रेगुलर इनकम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो बना रहा है sir, getting on point, okay. So through the 1180s and 1190s, Ghori established the garrisons in the modern province of Punjab, Sindh and Haryana. These centers of military power soon attracted the in-migration of mercenaries in search of opportunities. अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है सर, ठीक है। हम देखने को मिलता है कि घोरी क्यों जीता था, why Ghori won sir, okay. तो घोरी के जीतने के पीछे का कारण क्या है, उसमें एक कारण आपको ये तमिलनाडु की बुक ये बता रही है कि बहुत बड़ी मात्रा में जब उसने सेंटर्स की स्थापना की ना, इन माइग्रेशन का मतलब क्या है दोस्तों, he established military centers and political centers. So by establishing political and military centers, he was able to establish and actually attract good number of mercenaries. Mercenaries मतलब वैसे लोग जो पैसे देके आपके साथ काम कर रहे हैं। बहुत सारे स्लेव्स आपको देखने को मिलेंगे जो इसके एडमिनिस्ट्रेशन में इसके साथ जुड़ेंगे सर, ओके। और इन सब का साथ लेके उसकी सेना का एक्सपांशन हुआ sir, getting on point, okay. So this mercenaries were organized and they were recruited to organize the fiscal and military affairs of the Sultanate. The Sultan's military commander in North India were drawn from his elite military class, okay. तो घोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से हमको ये पता चल रहा है कि घोरी जैसे जैसे अपना साम्राज्य बनाने की शुरुआत करेगा, खास करके उत्तर भारत के विस्तारों के अंदर, वहां पे उसने ये अपने सेनापतियों को, स्लेव्स को मूलतः से यूज करने की शुरुआत की सर, ठीक है। आप देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक जो दिल्ली सल्तनत की स्थापना करता है वो गुलाम था। बख्तियार खिलजी आप देखोगे वो गुलाम था। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद दिल्ली सल्तनत के अंदर एक और राजा आएगा जिसका नाम है अल्तुतमश। अल्तुतमश कौन था? He was also slave sir, getting on point, okay. तो हमें ये पता चलता है कि बहुत सारे स्लेव्स का उपयोग किया गया मोहम्मद गोरी के द्वारा बिफोर इन्वेडिंग ओवर इंडिया। वो भारत के ऊपर आक्रमण करने की जब वो प्लान कर रहा है, वो जो कोशिश कर रहा था, उसके पहले उसने ये ध्यान रखा, उसके पहले उसने ध्यान रखा कि जब जब इंडिया के ऊपर अटैक करना है उसके पहले अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को ठीक कर देना है सर, गेटिंग पॉइंट, ओके। और उसने विशेष प्रकार के स्लेव्स का यूज किया। कुछ स्लेव्स ऐसे थे जहां हमें ये देखने को मिलता है कि उसने सेना के अंदर उनको उपयोग किया, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन में, मिलिट्री में, ब्यूरोक्रेसी में उपयोग किया। कुछ कुछ स्लेव्स को उसने डोमेस्टिक स्लेव्स के रूप में भी ट्रीट किया। डोमेस्टिक स्लेव्स का मतलब क्या है कि ये जो स्लेव्स थे उनको घरगथ्थू काम दिए गए, उनको घर का चलान कराना या बेसिकली घर के रिलेटेड जो भी और भी बातें आपको मिलती है वो सब करवाने का कार्य आपको यहाँ से मिलता है सर, गेटिंग पॉइंट, ओके। और घोरी के initial power centres point of view के हिसाब से देखोगे तो उत्तर भारत के विस्तार थे, खास करके पंजाब के सर, ओके। तो घोरी ग्रेजुअली लाहौर और लाहौर के साथ साथ उच और मुल्तान वाले रीजन्स के ऊपर बहुत फोकस करता है सर, ठीक है। Lahore is in Punjab, Uch is in Sindh region, है ना। Multan is actually the point between Sindh and Punjab, है ना। मुल्तान अगर आपको पता होगा तो वीरेंद्र सहवाग अपने प्लेयर थे, क्रिकेटर इंडिया के, उनको कहते थे मुल्तान का सुल्तान। मुल्तान का सुल्तान इसके लिए क्योंकि उन्होंने मुल्तान में जाके 300 रन बनाए थे अगेंस्ट पाकिस्तान सर। खैर वो भी एक दौर था जहां इंडियन क्रिकेट टीम पाकिस्तान में खेला करती थी और बहुत, है ना, बहुत सारे रन हमने स्कोर किए थे सर। खैर गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो लाहौर, उच और Multan were considered the significant centres of power. इस दृष्टिकोण से हमें देखने को मिलता है कि घोरी ने जब अफगानिस्तान से अटैक करने की शुरुआत की तो उसने सबसे पहले मुल्तान को कैप्चर कर दिया। ये मुल्तान को कैप्चर करने के साथ साथ उसने उच को कैप्चर किया सर, ओके ना, समझे। तो हम जब घोरी के इन्वेजन्स की बात करेंगे तो हमें सीक्वेंस ऑफ इन्वेजन पता होना चाहिए। सीक्वेंस ऑफ इन्वेजन का मतलब क्या है कि घोरी जब अफगानिस्तान से निकला और वो गजनी प्रांत से जब निकला अपना साम्राज्य बनाने के लिए, तो Ghori decided to capture the region of Multan first of all. Multan के साथ साथ अगर आप समझोगे तो उसने एक और रीजन कैप्चर किया जिसका नाम है Uch. Uch is in the Sindh region sir, okay. Multan और उच को उसने कैप्चर किया और उसके बाद उसका ध्यान गया गुजरात की तरफ और उसने प्लान किया कि मैं गुजरात की तरफ आऊंगा। अब गुजरात में उस पीरियड में जो डायनेस्टी थी उसके बारे में मैंने आपको बताया सोलंकी डायनेस्टी, और मैंने आपको पिछले क्लास के अंदर भी बताया था कि ये सोलंकी को एक और नाम से पहचानते थे। ये नाम के लिए हम लोग कहते हैं चौलुक्य सर। क्या कहते हैं? They are called with a name called as Chaulukya. Chaulukya या चालुक्य के रूप में भी पहचानते हैं। अब ये चालुक्य दूसरे चालुक्य थे। देखिए भारतीय इतिहास में, एंशिएंट history में देखोगे तो there is one more dynasty called as Chalukya dynasty. एक डायनेस्टी चालुक्य है वो वेस्टर्न चालुक्य से साउथ इंडिया में रूल करते थे। वटापी करके एक जगह है या बादामी करके आपको एक जगह देखने को मिलेगी, वहां से ये लोग शासन करेंगे। ये जो चालुक्य है या ये जो सोलंकी डायनेस्टी आपको देखने को मिलती है, ये गुजरात में रूल कर रही थी। और घोरी ने जब आक्रमण किया पहली बार तो उसने यहाँ पे गुजरात को जीतने की कोशिश की। प्लान तो उसका वही था कि मैं सोमनाथ के ऊपर जो मोहम्मद गजनी ने अपना डोमिनेशन एस्टेब्लिश किया था वैसी कहानी को मैं ट्राई करूंगा सर, ठीक है। बट then घोरी के साथ हुआ क्या, तो the Chalukyas of Gujarat inflicted a crushing defeat on Muhammad Ghori at Mount Abu. ये कोई और नहीं, आपकी कयादरा की लड़ाई हुई थी। याद रखना, आपको पूछा जा सकता है कि when the battle of Kayadara had taken place, who was the queen? तो Naika Devi used to be the queen. कौन थी? नयिका देवी करके क्वीन हुआ करती थी, जिन्होंने 1178-79 के अंदर गुजरात राजस्थान की बॉर्डर अरवली की पहाड़ियों के बीच में घोरी को धर दिया और उसकी सर्विस कर दी। After his defeat, Ghori changed the course of his expedition, consolidating his position in Sindh and Punjab. मैंने बताया ना कि घोरी को समझ में आ गया कि बेटा गुजरात तो मैं कभी जीत नहीं पाऊंगा, I won't be able to win the region of Gujarat, let me focus on some other states. And other states के पॉइंट ऑफ व्यू से उसने प्लान किया कि मैं पंजाब की तरफ अपना फोकस करूं और सिंध की तरफ अपना फोकस करूं। इसको कंसोलिडेट करते हुए अगर मैं दिल्ली की तरफ आऊंगा और नॉर्थ इंडिया की तरफ आऊंगा तो उसके लिए बड़ा लाभ होगा सर, ठीक है। और इसी दृष्टिकोण से अगर आप समझने की कोशिश करिए, उसकी लड़ाई prithviraj chauhan के साथ होगी सर। Getting on point, okay. तो over a period of time we will come to know कि prithviraj chauhan उनके साथ क्यों लड़ने के लिए आए and what was the reason behind Prithviraj Chauhan's entry into the I would say the conflict against Ghori. वो आपको बैकग्राउंड के रूप में होपफुली समझ में आ गई होगी सर, ठीक है ना, समझे। तो चौहान जो यहाँ सिंध में रूल, सॉरी राजस्थान में रूल कर रहे थे, उनका दबदबा पंजाब की तरफ भी था, क्योंकि prithviraj chauhan का ये मानना था कि पंजाब को नहीं जीतूंगा तो अजमेर और दिल्ली के ऊपर खतरा होगा और इसके कारण इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होगी। ये कॉन्फ्लिक्ट एक जगह को लेती है जिसका नाम है ताराभिंड। ये ताराभिंड को हम इतिहास के अंदर दूसरे नाम से पहचानते हैं, it is also called as Bhatinda sir, ठीक है ना, समझे। It was the gateway towards the north west और the entry towards India. Whosoever win the region of Tarabhind और Bhatinda, the picture becomes very clear कि भाई वो बंदा है या वो जो राजा है उसका दबदबा एस्टेब्लिश हो जाएगा, और ऐसे एस्टेब्लिश होगा तो जो भविष्य के अंदर बड़ा खतरे में हो सकता है बाकी सारे शासकों के लिए भी। तो वही कहानी आपको यहां से देखने को मिलती है sir. Getting on point, okay. Ghori attack the fortress of Tarabhind. Tarabhind is also called as Bhatinda, a strategic point for the Chauhans of Ajmer. मैंने बताया ना prithviraj chauhan की डायनेस्टी हुआ करती थी जो अजमेर से शासन कर रही थी, और उनके लिए बड़ी खतरे की घंटी हो गई कि भाई साहब अब कैसे भी करके घोरी को रोकना पड़ेगा, अगर नहीं रोका तो हमारे लिए बड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है sir. Getting on point, okay.
The ruler of Ajmer Prithviraj Chauhan marched to Tarabhind and faced the invader in the first battle of Tarain 1191। तारीख याद रखना दोस्तों, तारीख याद रखना दोस्तों, फिर से मैं कह रहा हूँ तारीख याद रखना, क्योंकि आपको सवाल यहाँ से बहुत सारे उटपटांग पूछे जाते हैं सर। ओके, तो यू शुड नो कि when the first battle of Tarain took place. Tarain मूलतः से करनाल के पास की जगह है। लड़ाई किसके लिए हुई थी? लड़ाई भटिंडा के लिए हुई थी। मतलब यह है कि घोरी भारत में एंटर कर चुका है। Ghori had already entered India sir, getting point. Okay, अब तरेन में दो लड़ाइयां हुई, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया और मैंने आपको बताने की कोशिश की कि 1191 के अंदर जब पहली बैटल ऑफ तरेन हुई, ये फर्स्ट बैटल ऑफ तरेन में Ghori was not able to win, Ghori जीत नहीं पाता है। एंड बिकॉज घोरी नहीं जीत पाता है तो 1191 में prithviraj chauhan का हाथ ऊपर रहा। Prithviraj Chauhan had actually military victory in the first battle of Tarain sir, getting a point. Okay, अब आप समझने की कोशिश करिए होता क्या है। prithviraj chauhan 1191 के अंदर जब पहली बैटल ऑफ तरेन जीतते हैं तो it became very much clear कि Ghori is militarily weak and Ghori को पता है कि prithviraj chauhan को हराने के लिए मुझे कोई और रास्ता अपनाना पड़ेगा and I can not continue with the way जो मैं ओल्डर सिस्टम के थ्रू करवा रहा था। जैसे घोरी ने वी विल सी कि पंजाब के अंदर उच्च जीत लिया या मुल्तान जीत लिया पंजाब सिंध वाले रीजन में, he could not continue with the old legacy of putting the same old strategy again and again, sir. Okay, दूसरी हमें ये देखने को मिल रहा है कि घोरी ये देख रहा था कि prithviraj chauhan की कुछ तो वीकनेसेस होंगी, कुछ तो वीकनेसेस होने का मतलब है कि prithviraj chauhan जो शासन चला रहे हैं उनके शासन में कुछ कुछ कमियां भी होगी सर, है ना, some kind of drawbacks will be there. तो क्या इन ड्रॉबैक्स को, इन कमियों का हम लाभ उठा सकते हैं? Can we take any kind of advantage out of it sir? Okay, तो घोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम लोग ऐतिहासिक रूप में देखेंगे तो घोरी prithviraj chauhan की वीकनेसेस ढूंढने की शुरुआत करता है। अब देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा था sir, okay, history repeats itself, है ना। मैं कल के क्लास के अंदर भी ये चीज दोहरा रहा था, आप में से बहुत सारे लोगों को ये समझ में नहीं हो रहा होगा कि मास्टर ने ये शब्द का मेंशन क्यों करता रहता है बार बार सर, ठीक है। तो मास्टर history रिपीट्स इटसेल्फ ये कहता है, उसके पीछे का कारण है दोस्तों sir. Okay, the fundamental reason is that कि जब 1191 के अंदर prithviraj chauhan ने घोरी को हराया तरेन की पहली लड़ाई के अंदर, तो इट बिकेम वेरी क्लियर कि prithviraj chauhan का अपर हैंड है। अब आप देखिए कि आप अपने दुश्मन को हरा के भगा रहे हो, आपने उसको बख्श दिया और उसको कहा कि वापिस जा, दूसरी बार मत आना। आपको क्या लगता है कि वो सेकेंड टाइम अटैक करेगा कि नहीं करेगा?
जो व्यक्ति 1178 से आपके ऊपर आक्रमण करने का प्लान कर रहा है वो व्यक्ति सेकेंड टाइम आपके ऊपर आक्रमण क्यों ना करे, उसके पीछे का आपके पास कोई जायज रीजन था? आप इतने भलमनसाही में जी रहे थे, आपको ये लग रहा था कि भाई no it's all fine, it's all good enough, we don't see anything जहां prithviraj chauhan हमारे ऊपर फिर से अटैक, ये क्या घोरी हमारे ऊपर फिर से अटैक करेगा, ऐसी कोई परिस्थिति का निर्माण नहीं हो रहा था। क्या सच्चाई ये हुआ करती थी? आप समझने की कोशिश करिए। सच्चाई ये थी कि prithviraj chauhan ने जब 1191 के अंदर घोरी को हराया ना तरेन की पहली लड़ाई में, जो करनाल के पास हुई थी, मैटर था भटिंडा को लेके, but then we will see कि prithviraj chauhan ने कंसोलिडेट नहीं किया। मैं ये क्यों कहता हूं कि history रिपीट्स इटसेल्फ, उसके पीछे का कारण है कि भारतीय शासकों के अंदर जो हम ये कह सकते हैं कि लेसन सीखने चाहिए, वो लेसन हम सीखते ही नहीं थे सर। ओके, आप देखिए कि आपको पता है कि आपका दुश्मन एक दफा आके आपके साथ लड़ाई करके गया है, तो सेकंड टाइम आप ये ध्यान रखेंगे कि वो सेकंड टाइम जब आए तो उसको फिर आप मार के भगाए, आप अपने आप को रिस्ट्रॉन्ग करें, आप अपने अपनी पोजीशंस बदल दें, आप अपनी जो वीकनेसेस है उसके अंदर वर्कआउट करें, क्योंकि जरूरी नहीं है कि हर बार आप जीतोगे, है ना। सिंपल चीज है ना कि इट्स लाइक कि भाई आपने upsc का एक अटेम्प्ट दिया है, ये पहले अटेम्प्ट में आप जैसे तैसे करके पास तो हो गए, आपका पीटी पास हुआ पर मेंस पास नहीं हुआ। आपको पता है कि पीटी में आपने जैसे तैसे करके तुक्का तुक्की मार के इधर उधर का राइट रॉन्ग करके आपने पास किया है, तो क्या जब आप सेकंड अटेम्प्ट दोगे तो क्या वही की वही चीजें बेसिकली फॉलो करोगे? तो देयर इज एवरी पॉसिबिलिटी कि ये जो सेकंड अटेम्प्ट आप दोगे उसमें आपका शायद पीटी ना निकले, है ना, हो सकता है ना कि आपका पीटी ना निकले। तो वही परिस्थिति यहाँ हो रही है, the same old situation is being created over here. Muhammad Ghori 1191 में जब वापिस गया तो जाके बौखला गया। prithviraj chauhan जीत के वापिस आए। prithviraj chauhan जी को लग रहा था कि भाई देखो अब हमने घोरी को भगा दिया, घोरी वापिस नहीं आएगा, और उनको लग रहा था कि मैंने उसको क्लेमेंसी दी है। एक्चुअली जब लड़ाई हुई ना तरेन की, तो तरेन की पहली लड़ाई के अंदर क्लेमेंसी का मैटर आया था। क्लेमेंसी मतलब बेसिकली मैंने बताया कि हमारे राजा धर्म युद्ध करते थे, और बिकॉज हमारे राजा धर्म युद्ध करते थे तो उनकी एक सिग्निफिकेंस पार्ट ये हुआ करती थी कि ये एथिकल वॉरफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से कभी भी दुश्मन, मैंने कल के क्लास में भी बताया था कि जब भाग रहा है या उसको बैक के ऊपर कभी अटैक नहीं करेंगे, है ना, पीछे से कभी अटैक नहीं करेंगे। तो घोरी को जाने दिया था। Prithviraj Chauhan was suppose to restrengthen himself, Prithviraj Chauhan was suppose to work on the nuances that were being created, and Prithviraj Chauhan 1191 के बाद जो सेकेंड बैटल ऑफ तरेन हुई 1192 में, तब तक अपने आप को री एस्टैब्लिश करने चाहिए थे, पर वो किए नहीं सर, है ना। तो बुक भी यही कहती है sir, getting on point. Okay, Prithviraj scored a brilliant victory in this battle. In this battle का मतलब है तरेन की battle, but failed to consolidate his position, believing this battle to be a frontier fight and did not expect the Ghurids to make regular attack. आप देखिए कि हमारे शासकों की गलती क्या हुई।
हमारे शासकों को ये लग रहा था कि भाई ये घोरी जो है ये रेगुलर आएगा नहीं, ये एक फ्रंट को लेके लड़ाई हुई थी बॉर्डर एरिया को लेके, अब ये आया था एक बार, हमने भगवा दिया, अब सेकंड टाइम नहीं आएगा। अब देखिए हम कितनी एक एक प्रकार की हम ये कह सकते हैं कि we were living in some kind of we can say hallucination एक प्रकार की। हमारे शासकों के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग ये कह सकते हैं कि भाई हमारे राजाओं को लग रहा था कि it's all good, it's all fine enough sir, getting point, okay. But then we will see कि ये कहानी के अंदर हमें ये देखने को मिला कि घोरी खुद कमजोर हो गया था। 1191 के अंदर उसको अपने एक गुलाम ने उसको घोड़े के ऊपर बिठाया और भगा दिया सर, ओके। और इस दृष्टिकोण से prithviraj chauhan यहाँ मिस्टेक करते हैं। मिस्टेक करने का मतलब क्या है सर, है ना, समझे, उन्होंने घोरी को हराया। He should have realize this part कि वो सेकंड टाइम आए उसके पहले मैं आपके आप को कंसोलिडेट कर दूं, उसको सेकंड टाइम आने का ही मौका ना दूं सर, है ना। I should not allow him to come to my house and then enter into my kingdoms and fight a battle sir, okay. मैं इतना कंसोलिडेट कर दूं कि उसको बॉर्डर से ही भगा दिया जाए सर, ओके। आप देखिए तरेन की लड़ाई करनाल के पास हुई थी। करनाल दिल्ली से कितना होगा, 60-70 किलोमीटर। दिल्ली और अजमेर वाले रीजन में तो prithviraj chauhan का सीधा दबदबा था। मतलब ये था कि आपका दुश्मन पंजाब लाद के या पंजाब क्रॉस करके आपके तरफ आ चुका है। आपको ये चीज का ध्यान रखना था कि वो सेकेंड टाइम पे तो इतना भी हिम्मत ना करे। घोरी खुद घायल था, घोरी खुद कमजोर था। घोरी को समझ में आ गया था कि ये चौहान को हराने के लिए मुझे कुछ और प्रकार की चीजें बनानी पड़ेगी। prithviraj chauhan की सबसे बड़ी गलती ये हुई after the first battle of Tarain is that he took things for granted. चीजों को आपने ग्रांटेड लिया, आपने गुडविल में चीजों को समझा। गुडविल का मतलब यह है आपको लग रहा था कि मैं भला हूं तो जग भला है सर, ओके। मैं भला हूं तो जग भला है का मतलब यह है कि भारत के स्थानिक शासकों के अंदर ये एक धर्म युद्ध था, ये, ये अच्छी बात है सर, ठीक है। अच्छी बात क्यों मैं बता रहा हूं, क्योंकि भारतीय शासकों की प्रणाली के अंदर हमारी जितनी भी किताबें लिखी गई है, जो भी शास्त्र लिखे गए थे सर, एंशिएंट टेक्स्ट लिखी गई थी, उसमें राजा के लिए कुछ नियम थे। आपने महाभारत देखा होगा, महाभारत के अंदर कैसे नियम होते हैं, वो नियमों का पालन करना बहुत जरूरी था। संध्याकाल के बाद लड़ाई नहीं होगी, दुश्मन जब आपका घायल है तो उसके ऊपर वार नहीं किया जाएगा, दुश्मन जा रहा है तो उसके पीछे से वार नहीं करेंगे, हम कभी भी घोषणा करने के बाद ही युद्ध करेंगे और घोषणा उसके जब युद्ध की समय समाप्ति होती है तो हम दोनों को रिट्रीट करेंगे। तो एथिकल वॉरफेयर था। हम लोगों को बेसिकली या prithviraj chauhan और उनके जो एडवाइजर्स थे उनकी ये सबसे बड़ी गलती रही, उनकी ये सबसे बड़ी वीकनेसेस रही। और यही वीकनेसेस आपको यहाँ से देखने को मिलती है कि घोरी 1191 में जब मार खा के वापस गया वो अफगानिस्तान जाके अपने आप को रीऑर्गेनाइज करता है। रीऑर्गेनाइज करने का मतलब यह है कि उसको पता था कि भाई मुझे अब भारत के अंदर फिर से जीतना है तो मुझे अपने आप को रीस्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा सर, गेटिंग ऑफ पॉइंट। ओके, तो आप देखिए कि 1191 के अंदर पहली कर, आपकी लड़ाई हुई, we will see the battle of Tarain. ये तरेन की लड़ाई के बाद एक साल का टाइम पीरियड था और ये एक साल के टाइम पीरियड के अंदर देयर वाज एवरी पॉसिबिलिटी कि prithviraj chauhan अपने आप को रिकंसोलिडेट करते और इस दौर में घोरी के इन्वेजन को एंटीसिपेट करते सर। एंटीसिपेशन करने का मतलब यह है कि prithviraj chauhan को यह चीज बड़ी ध्यान में रखनी चाहिए थी कि घोरी अगर सेकंड टाइम आए उसके पहले ही मैं उसको धर दूं सर, ठीक है, उसी तरह से उसको खत्म कर दूं sir, getting on point. Okay, but Ghori 1191 के अंदर जब पहली तरेन की लड़ाई हुई वो अपने आप को रीऑर्गेनाइज करता है। और देखो यहां से ही आती है आपकी skills as a military commander, आपकी skills as a leader sir, okay ना, समझे। वॉर के अंदर ये चीज बहुत मैटर करती है। आप जब दुश्मन को या अपने जो एडवर्सरी है उसको पराजित करते हो, पराजित करने के बाद कभी भी ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए। देयर इज एवरी पॉसिबिलिटी कि सेकंड पॉइंट ऑफ व्यू से या सेकंड वेव के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे ऊपर आएंगे, और यही हुआ। The same old thing happened over here sir. Okay, and Ghori और चौहान के पॉइंट ऑफ व्यू से हमको ये पता चल रहा है कि चौहान जब सेकंड पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग बात करते हैं या सेकंड दृष्टिकोण से हम लोग बात करेंगे सर, ओके, तो हमें बहुत सारी चीजें इसमें गलतियों के रूप में देखने को मिलेगी। तो दोस्तों घोरी और prithviraj chauhan के पॉइंट ऑफ व्यू से हमको ये चीज तो समझ में आ रही है कि भाई इनके बीच में जो स्ट्रेटेजिक प्लानिंग थी उसके लेके बहुत सारे इश्यूज हो गए सर। ओके, और यही इश्यूज के कंटिन्यूएशन के अंतर्गत अगर आप समझने की कोशिश करिए तो हमें ये जानकारी मिल रही है कि prithviraj chauhan मोहम्मद घोरी के साथ 1192 के अंदर फिर से एक और बार संघर्ष करेंगे। ये संघर्ष सेकेंड बैटल ऑफ तरेन के रूप में पहचानते हैं। ये सेकेंड बैटल तरेन के अंतर्गत हमको तमिलनाडु बोर्ड की ये बुक बताती है कि Prithviraj underestimated the potential danger of the enemy. आप देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा था कि युद्ध के इतिहास के अंदर कभी भी अपने एडवर्सरी को, अपने अपोनेंट को, अपने दुश्मन को कभी भी अंडर एस्टिमेट मत करिएगा। The moment and the time you will underestimate, there is every possibility they will overpower you. Ghori अपने आप को रीऑर्गेनाइज करवाने की शुरुआत करता है after the first battle of Tarain. Tarain की पहली लड़ाई के इमीडिएट कंसर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से हमको ये पता चला कि घोरी ने अपने आप को रीऑर्गेनाइज करवाया।
जो चीज prithviraj chauhan नहीं कर पा रहे थे। घोरी prithviraj chauhan की वीकनेसेस को दिखाने की कोशिश करेगा। And this is how in the second battle of Tarain, which was one of the major turning points in Indian history, Prithviraj suffered a crushing defeat and was eventually captured by Ghori. आप समझने की कोशिश करिए कि इस दृष्टिकोण से घोरी prithviraj chauhan को हरा देते हैं और हराने के बाद हमें यह पता चल रहा है कि prithviraj chauhan का जो दबदबा या वी विल सी की जो rajput डायनेस्टीज का जो दबदबा था वो पूरी तरह से टूटने की शुरुआत होगी सर। गेटिंग पॉइंट, ओके। तो हमें यह पता चल रहा है कि पूरी तरह से जो कहानी है वो बदल गई। अब सवाल यहां से ये आता है कि अब आगे क्या होगा। यहां से दूसरा सवाल ये भी आता है कि what is the fundamental outcome of this sir, getting point, okay. What next के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप समझने की कोशिश करिए कि तरेन की लड़ाई के अंदर prithviraj chauhan क्यों हार गए सर, है ना, समझे कि नहीं समझे, getting point, okay. Why Prithviraj Chauhan lost, okay ना, समझे कि नहीं समझे। तो हमें यह पता चल रहा है कि तरेन की जब फर्स्ट बैटल हुई तो विद इन द फर्स्ट बैटल हमें यह पता चला कि Prithviraj Chauhan had a military victory over Ghori, but victory होने के बाद उन्होंने उसके अंदर से जो सीख थी वो नहीं ली सर, और वो अपने आप को कंसोलिडेट नहीं कर पाए फॉर लॉन्गर पीरियड सर। और इसी दृष्टिकोण से हमें देखने को मिलता है कि जब सेकंड बैटल हुई 1192 के अंदर तो prithviraj chauhan को हार झेलनी पड़ती है। इनफैक्ट घोरी इसके अंदर का एक बहुत बड़ा विक्टोरियस किंग के रूप में निकल के आया। उसके पीछे का कारण है कि घोरी ने अपने आप को रीऑर्गेनाइज किया, घोरी ने अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ को बढ़ाने की कोशिश की। साथों साथ हमें यह भी देखने को मिलता है कि घोरी prithviraj chauhan की वीकनेसेस को आइडेंटिफाई करता है और ये वीकनेसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से prithviraj chauhan की एक बहुत बड़ी वीकनेस थी, वो है rajput डायनेस्टीज की सपोर्ट में ना आना। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि rajput डायनेस्टीज के पॉइंट ऑफ व्यू से भारत के या उत्तर भारत के अलग-अलग विस्तारों में जो rajput डायनेस्टीज थी, परमार थी, चंडेल थे, तोमर थे, गढ़वाल थे, इनमें से कुछ-कुछ rajput डायनेस्टीज prithviraj chauhan के अगेंस्ट में चले गए थे। जैसे गढ़वाल डायनेस्टी जो कन्नौज में रूल कर रही थी, गढ़वाल डायनेस्टी जो कन्नौज में रूल कर रही थी, ये गढ़वाल डायनेस्टी की prithviraj chauhan की डायनेस्टी के साथ अलग ही प्रकार की संघर्ष चल रही है। There is a separate nature of conflict of the Garhwal dynasty with Prithviraj Chauhan. This conflict was also a territorial conflict, क्योंकि prithviraj chauhan का जो साम्राज्य था, एम्पायर बिल्डिंग थी, उसको लेके इनकी कॉन्फ्लिक्ट चल रही है। और गढ़वाल डायनेस्टी के जो राजा थे जयचंद, ये जयचंद की डॉटर के साथ prithviraj chauhan का ब्याह हुआ था, ये भी जयचंद को पसंद नहीं था।
एक्चुअली कहानी ये हुई है कि आफ्टर और when the first battle of Tarain had taken place, when Ghori had lost the war, over a period of time, Ghori started looking for weaknesses into the Prithviraj Chauhan's army and the Rajput organizations. When he was analyzing all these things, Ghori came to know about a conflict of Jaichand with Prithviraj Chauhan. Ghori को prithviraj chauhan और जयचंद के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसके बारे में पता चला। इसका लाभ उठाने की कोशिश की और जयचंद ने जाके prithviraj chauhan की वीकनेसेस थी वो घोरी को बता दी। एक्चुअली लड़ाई का एक मुख्य कारण ये था कि prithviraj chauhan और जयचंद के बीच में मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट चल रहे थे। जयचंद की डॉटर हुआ करती थी संयोगिता। ये संयोगिता करके इनकी डॉटर हुआ करती थी जयचंद की। इनके साथ prithviraj chauhan ने स्वयंवर के दौरान ब्याह करवा दिया था अपना, and he married Sanyogita. When the Swayamvar was going on, it is said कि it was against the wishes of Jaichand that Prithviraj Chauhan had married the daughter of Jaichand, Sanyogita, और इसके कारण जयचंद बड़े नाराज हो गए थे। जयचंद को ये लग रहा था कि चौहान ने गलत कर दिया है। चौहान ने गलत इसके लिए किया है क्योंकि prithviraj chauhan ने जयचंद की डॉटर को उनकी मर्जी के विरुद्ध में शादी की है ना। संयोगिता के साथ जब prithviraj chauhan ने शादी की तो जयचंद को समझ में नहीं आया और जयचंद को लग रहा था कि ये हमारा अपमान है एक प्रकार से, है ना, हमारी नाक कटवा दी है इन्होंने पूरी की पूरी बिरादरी के अंदर, और इसके कारण वी विल सी कि जयचंद गद्दारी करते हैं या घोरी को prithviraj chauhan की वीकनेसेस बताएँगे। और यही वीकनेसेस का परिणाम हमें देखने को मिला लॉन्ग टर्म के अंदर से, जहाँ 1192 के अंदर जब तरेन की सेकेंड बैटल हुई तो घोरी उस दौर के अंदर prithviraj chauhan के ऊपर हावी पड़ा और हावी पड़ने के बाद ओवर पीरियड ऑफ टाइम हमें देखने को मिला कि उन्होंने वी विल सी कि इनको हरा दिया सर। गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो हमें कहानी ये देखने को मिली कि 1192 की बैटल ऑफ तरेन के बाद ज्यादातर राजपूत राजा prithviraj chauhan के साथ में थे। ज्यादातर राजपूत राजा यानी कि तोमर और बाकी सारे स्मॉलर डायनेस्टीज थी, पर एक राजा था जिसका नाम था जयचंद सर, है ना, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो in the battle of Tarain, है ना, समझे 1191 और 1192 ये दोनों की दोनों बैटल्स के अंदर क्या देखने को मिला, When all the Rajput chiefs had stood by Prithviraj Chauhan in his battle against Muhammad Ghori, Jaichand stood apart. As there was enmity between Prithviraj and Chandra, Jayachandra, on account of Prithviraj's abduction of Jaychand's daughter Sanyogita या संयुक्ता सर, ओके। अब ये कहानी क्या थी, तो अभी मैंने आपको बताया कि जयचंद की डॉटर थी, उनका स्वयंवर हो रहा था, एंड विद दिस स्वयंवर वी विल सी कि prithviraj chauhan आए, वो संयोगिता या संयुक्ता को लेके चले गए और उनको लेके जाने के कारण जयचंद बड़े नाराज हो गए। जयचंद मौका ढूंढ रहे थे कि मैं कैसे भी करके prithviraj chauhan को खत्म करूँ या उनको पराजय करूँ, और इसी के कारण we will come to know कि जो जयचंद है वो घोरी के साथ देने की कोशिश करेंगे सर। गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो सवाल यहाँ से दो प्रकार का आया।
पहला सवाल आपको देखने को मिलता है कि after the battle of Tarain what will happen next. Okay, ये नेक्स्ट क्यों होगा? क्योंकि इसके पीछे का कहानी अलग-अलग प्रकार से चलती है sir. Okay, after the battle of Tarain ऐसा हुआ कि जयचंद को बड़ा लाभ हुआ और जयचंद ने सोचा कि भाई देखो मैंने अपना बदला ले लिया है after defeating Prithviraj Chauhan. Irony इस बात की है कि जयचंद को पता नहीं था कि घोरी उसके तरफ भी आएगा, क्योंकि आप अपनी खुद की कमजोरी जब विदेशी शासकों को हाथ में पिरोस के दे रहे हो तो वो शासक आपकी कमजोरियों का लाभ तो जरूर से उठाएगा, और वही चीज आपको यहाँ से होती हुई देखने को मिल रही है। You will find the same story taking place over here. और स्टोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से हमको यही देखने को मिला कि in 1191 and 92 when the Battle of Tarain were taken place, Jaichand had created a rift within the Rajput kings and helped Ghori. <coughs> Jaichand को यह लग रहा था कि मैं घोरी की मदद करके prithviraj chauhan से अपना बदला ले रहा हूँ, वेरस घोरी को तो बड़ी मजा आ गई, क्योंकि घोरी को समझ में आ गया कि इनके बीच में यूनिटी ही नहीं है। आप समझने की कोशिश करिए कि Muhammad Ghori had realized this part कि he is fighting against Prithviraj and this Prithviraj Chauhan was being helped by some Rajput kings, but there were other Rajput kings who were not helping. इसमें ये जो जयचंद जैसे गद्दार लोग आपको देखने को मिलेंगे या शासक के पॉइंट ऑफ व्यू से, इनको बेसिकली घोरी की मदद करने की मौका दिया गया। इन्होंने घोरी की मदद की और इसके कारण 1191 में जो पृथ्वीराज घोरी को डिफीट करते हैं वही घोरी 1192 में पृथ्वीराज को हरा देंगे। तो तरेन की लड़ाई के बाद prithviraj chauhan का तो अलग ही नक्शा निकल के आया, उसके ऊपर बात करते हैं। पर जयचंद को अपने कर्मों का फल मिल जाता है दोस्तों। कर्मों का फल इसके लिए मिला क्योंकि ये जयचंद 1194 के अंदर कन्नौज के ऊपर मार खाएँगे at the hand of Muhammad Ghori. Ghori ने कहा कि राजा तुम prithviraj chauhan की कमजोरी दिखा रहे थे या खुद की कमजोरी दिखा रहे थे? घोरी ने यह चीज बड़ी सिग्निफिकेंटली रियलाइज कर दी कि इन राजपूत राजाओं के बीच में यूनिटी तो है नहीं, तो अगर जयचंद prithviraj chauhan को हराने के लिए मेरे तरफ आ रहा है, मतलब रियलिटी ये है कि कल उठ के मैं खुद जयचंद के ऊपर आक्रमण करूँगा तो कोई राजपूत राजा उसको बचाने के लिए नहीं आएगा। रियलिटी तो यही होती है ना sir. When you expose your weaknesses to a foreign invader, आपके घर के मसले घर के अंदर ही रहने चाहिए। किसी बाहर वाले व्यक्ति या बाहर वाले शासक को आप अपनी कमजोरियाँ मत दिखाओ। ये वास्तविकता आज के दौर के अंदर भी सही है दोस्तों।
Even in the present day this matters. आपके घर की कमजोरी, आपके घर के अंदर जो भी बर्तन खटक रहे हैं, खड़खड़ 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 आवाज आ रहा है, वो होने दो। You settle out internally. Why you are actually expecting some kind of outsider help? क्योंकि जो बाहरी व्यक्ति आएगा या जो बाहरी शासक आएगा वो तो आपकी कमजोरी का लाभ उठाएगा। तो जयचंद ने देखा कि भाई घोरी की मैं हेल्प करके पृथ्वीराज को डिफीट करूंगा, पर यही चीज घोरी ने अलग तरह से देखा। घोरी ने कहा कि भाई देखो इनके बीच में यूनिटी नहीं है, तो मैं पृथ्वीराज को हराया तो ये मेरे फेवर में आया, अब मैं इसके ऊपर अटैक करूंगा, इसको कौन बचाने आएगा, है ना। गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। ये देखिए नैतिक विषय था, this was an ethical issue. Rajput dynasties के हार के पीछे का मूल कारण आपको यही देखने को मिलता है। यही इसके लिए क्योंकि राजपूत डायनेस्टीज इतनी कमजोर नहीं थी कि ऐसे हार पाए, इनके बीच में डिफरेंसेस थे, पर जब जब विदेशी आक्रमण था या आक्रमण हुए हैं तब तक इन्होंने अपने डिफरेंसेस को साइडलाइन करके अपने आप को कंसोलिडेट करने की कोशिश भी की थी। ऐसा भी नहीं था कि नहीं किया है सर, बट साइमल्टेनियसली इस दौरान जिस प्रकार की पॉलिटिकल क्राइसिस क्रिएट हुई, इस दौरान जो भी इंटरनल वीकनेसेस थी उसमें से ये लोग नहीं सीख पाए सर। Getting my point, okay. और इसी का ही परिणाम आपको देखने को मिलता है। You will find the fundamental reason out of it that after the battle of Tarain Ghori का जो रथ है वो चलता रहा, और घोरी का रथ ऐसा चला, ऐसा चला, ऐसा चला कि 1194 में उसने कन्नौज में जयचंद को हराया। उसके बाद घोरी के ही दो सेनापति मैंने आपको बताया कि एक था कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक, ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली लाहौर वाले विस्तार के ऊपर अपना कंसोलिडेशन किया, और उसी का ही एक और सेनापति था जिसका नाम था बख्तियार खिलजी। ये बख्तियार खिलजी को आज के बंगाल और बिहार वाले विस्तार में भेज के घोरी ने ऑलमोस्ट उत्तर भारत के ऊपर और पूर्वोत्तर भारत के ऊपर अपना दबदबा एस्टेब्लिश किया। ये दोनों के दोनों घोरी के गुलाम हुआ करते थे। Both of this were actually slaves of Muhammad Ghori, क्योंकि मैंने आपको बताया कि गुलामों का बहुत महत्व है। दिल्ली सल्तनत के अंदर पहले वंश का नाम आता है गुलाम वंश। आप दिल्ली के सल्तनत की इतिहास देखोगे तो the very first dynasty that you will come to know is the slave dynasty. और ये जो स्लेव डायनेस्टी थी, ये स्लेव डायनेस्टी इसी के साथ आपको जुड़ी हुई मिलेगी sir. Getting my point, okay. And we will see that ये जो स्लेव डायनेस्टी है, ये स्लेव डायनेस्टी कुतुबुद्दीन ऐबक एस्टेब्लिश करेगा 1206 के बाद, जब घोरी की मृत्यु हुई। और कहानी में हमको ये पता चल रहा है कि यहाँ राजपूत डायनेस्टीज की वीकनेसेस के कारण ये हार गए, and over a period of time we will come to know कि घोरी का दबदबा एस्टेब्लिश होने की शुरुआत हुई sir. Okay, so Ghori massively defeated Jaichand in the in the year 1194 at the Battle of Kannauj and returned to Ghazni with an enormous booty, sir. Getting my point, okay. और इस दृष्टिकोण से यहां से एक सवाल निकल के आया कि why the Rajputs lost, Rajput dynasties क्यों हार गई सर, है ना, समझे।
तो याद रखना कि the Rajputs lost not because of their weaknesses in the fighting power, they had a very long martial tradition of courage and bravery. Rajput dynasties का जो क्षत्रिय वंश हुआ करते थे, इनमें से बहुत सारे अपने आप को चंद्रवंशी कहते थे, बहुत वंश अपने आप को सूर्यवंशी कहते थे, कुछ डायनेस्टीज अपने आप को अग्निवंशी या अग्निकुलीन के रूप में पहचानते थे। उसमें ये जो परमार वंश है ना, परमार वंश, परमार वंश का तो महत्व ये है कि अपने आप को अग्निवंशी, अग्निकुल के रूप में पहचानता है। माउंट आबू जहाँ कयाद्रा की लड़ाई हुई थी, उसके लिए इतिहास में ये कहते हैं कि विश्वामित्र, अ, या सॉरी वशिष्ठ, अ, ऋषि हुआ करते थे, अगर आपको पता होगा, उन्होंने एक यज्ञ किया था और जब ये यज्ञ किया था तो उसमें से अग्निवंश में से, अग्निकुल में से कुछ राजपूत वंशों का उदय हुआ था, उसमें से एक परमार वंश था। तो राजपूत वंशों की पराजय का कारण उनकी शौर्यता का अभाव नहीं था। It was not the lack of bravery और lack of martial, I would say, aspect in the Rajput dynasties. The Rajput dynasties lost against the Ghurid and the Ghaznavid invasions were something else. यहां से एक डिबेट निकल के आती है कि भाई what was the reason behind the loss. तो रीजन बिहाइंड द लॉस के पॉइंट ऑफ व्यू से और the reason behind the success of Ghurid के पॉइंट ऑफ व्यू से हमको ये चीज हमेशा याद रखनी है कि that the Rajput dynasties had a very long standing tradition of martial spirit and courage and bravery. इनके अंदर योद्धाओं का जो एक, एक, एक जो फीलिंग है, एक शौर्यता है, ब्रेवरी है, वो तो पहले से चल रही थी sir, getting open, okay. But the Rajput had certain problems. In fact इनके द्वारा और तुर्कों के द्वारा जो वेपन्स यूज किए गए उसमें भी कुछ ज्यादा फर्क नहीं था। वेपन्स होने का मतलब यह है कि ये जो घोरी की सेना जो वेपन यूज कर रही थी, ऑलमोस्ट वही प्रकार के वेपन्स राजपूत राजा भी यूज कर रहे थे, तलवार से यूज कर रहे थे, भाला का उपयोग कर रहे थे, बख्तरबंद, अ, बख्तरों का यूज कर रहे थे, काइंड ऑफ शील्ड्स का यूज कर रहे थे सर, ओके। तो सवाल क्या था कि भाई राजपूत राजा हार गए। राजपूत राजाओं के एक हारने का कारण मैंने आपको बताने की कोशिश की, उनके बीच में यूनिटी यानी कि एक प्रकार की एकता का अभाव था। सेकेंडली, अगर आप समझने की कोशिश करिए, राजपूत राजाओं के हारने के पीछे का एक कारण आपको ये देखने को मिलता है, वो है ट्रेनिंग और regimental discipline sir, getting point, okay. अब ये बड़ा सिग्निफिकेंट पॉइंट यहाँ तमिलनाडु बोर्ड की बुक के अंदर हाईलाइट किया गया है। आप देखिए कि ये जो घोरी और गजनी के आक्रमण हुए वो सेंट्रल एशिया से हुए। Central Asia was the confluencing point where the eastern world, the northern world and the western world and the southern world used to come together.
आप मध्य एशिया को देखिए, आज के अफगानिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, ऊपर रशिया है, वेस्ट की तरफ तुर्की और ईरान की शुरुआत हो जाएगी, मतलब ईरान तुर्की से होते हुए यूरोप की शुरुआत होगी। ईस्ट में देखोगे तो आपको चाइना मिलता है। तो ये जो सेंट्रल एशिया के जो प्रांत है ना, जहाँ से ये विदेशी आक्रमणता आए, जैसे बाबर आपको देखने को मिलता है मिडिवल इंडिया के अंदर आया, इन सब के अंदर आपको एक चीज बड़ी सिग्निफिकेंटली मिलेगी, वो है मॉडर्नाइजेशन। समय के साथ, बिकॉज उनकी ज्योग्राफिकल लोकेशन ऐसी थी जो उनको मॉडर्नाइज करवाती थी। Modernisation with respect to military techniques. अब देखिए उस पीरियड में गन पाउडर का तो यूज हुआ नहीं था, है ना, जब घोरी और गजनी का आक्रमण हुआ या तरेन की लड़ाइयाँ हुई और उसके बाद वाली जो कंटिन्यूस बैटल्स हुई, तो उसमें गन पाउडर का तो यूज नहीं हो रहा था। गन पाउडर का यूज नहीं होने के बावजूद भी मिलिट्री डेवलपमेंट में कंटिन्यूस चेंजेस आते रहे, जैसे फॉर्मेशंस बनाना। आप देखिए बाबर ने एक टेक्निक यूज की थी, तुलगुमा टेक्निक सर, ओके। ये तुलगुमा टेक्निक हम लोग पढ़ेंगे पानीपत की पहली लड़ाई के अंदर, जब बाबर इनसर्कलिंग करके संघर्ष करेगा और फाइट करेगा। ऐसी बहुत सारी टेक्निक्स आपको देखने को मिलती है इस दौर के अंदर sir, getting point, okay. But here we will not find the regimental discipline and the training was there sir, है ना, समझे sir. There was little difference between the weapons used by the Turks and the Rajputs. The issue with respect, with respect to the training part and the techniques that were used in the fighting, sir, है ना, getting a point, okay. Rajput dynasties के अंदर या इंडियन डायनेस्टीज के अंदर एक सवाल आपको देखने को मिलेगा, वो है इंसुलेशन। चीजों को इंसुलेट कर देना। बहुत सारी चीजें ऐसी आपको देखने को मिलती है, विल सी कि टेक्निक के पॉइंट ऑफ व्यू से, प्लानिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लोग अपने आप को समय के साथ नहीं चला पाए, मॉडर्नाइज नहीं चला पाए सर, गेटिंग पॉइंट, ओके। हमें देखने को मिल रहा है कि हम हाथी का उपयोग कर रहे हैं लड़ाई करते समय सर, ओके। अब elephants were used in the empire building in ancient India. Elephants, जैसे आप सिकंदर के बारे में थोड़ा बहुत जानते होंगे, जब सिकंदर आया ना भारत में, when Alexander's invasion on India took place, he was surprised to see that the Porus या राजा पुरु जो झेलम और चेनाब के बीच में रूल कर रहे थे, राजा पुरु के पास हाथियों की सेना थी। He had an elephant based army, और वो हाथी की मदद से वी विल सी की लड़ाई करते हुए इनको पराजित करते हैं, मतलब काइंड ऑफ अलेक्जेंडर के सामने लड़ेंगे। और हाथी अर्थशास्त्र में भी एक स्पेशल चैप्टर दिया गया है, उसके अंदर एक स्पेशल बुक लिखी गई है कि हाथी का उपयोग कैसे करना है in fighting. Elephants were always, uh, elephants were always used precisely with reference to, we can say, warfare in ancient India.
But elephants had their own drawbacks. Drawbacks का मतलब ये था कि जैसे आप समझने की कोशिश करें कि जब हम लोग हाथी की बात करेंगे तो हाथी के ऊपर बैठ के लड़ाई करना बहुत टफ हो जाता है। It becomes very tough to fight, uh, when sitting on an elephant. Precisely we will see कि, uh, हाथी के ऊपर एक तो आप बैठे होते हो तो you are constantly under radar, क्योंकि दुश्मन आपको कहीं से भी देख सकता है क्योंकि आप हाइट के ऊपर बैठे हो। पानीपत की लड़ाइयों में या इवन ये 1000 तक आते आते बहुत बार हमको ये एविडेंसेस देखने को मिले हैं कि राजा हाथी के ऊपर बैठने के कारण मृत हो गया या उसको मार दिया गया, क्योंकि यहाँ नीचे से कोई खड़ा होगा सटाक करके तीर मारेगा, आपको चेहरे के ऊपर लगेगा एंड देन आप गिर जाओगे और आप मर जाओगे। रियलिटी यही है। हाथी एक ऐसा एलिफेंट या एक ऐसा जानवर था जो आपको एंशिएंट इंडिया के अंदर बहुत हेल्प किया। Medieval India was a time of flexibility. Medieval India was a time of mobility. Medieval India was a time that how quick can you fight. मध्यकालीन भारत एक ऐसा दौर है जहाँ ये बोला जाता है कि आप कितनी जल्दी लड़ाई कर पाओ, सटाक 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 एक एक करके कैसे संघर्ष कर पाओ। वही चीज आपको यहाँ पे देखने को मिलती है sir, getting point, okay. And we will see कि इंडिया के अंदर जो कैवलरी है, खास करके जो घुड़सवार थे, और इंडिया के अंदर जो हॉर्सेस आपको देखने को मिल रहे थे, ये बड़े ही मैं कहूँगा कि आउटडेटेड फॉर्मेट में लड़ाई कर रहे हैं। आउटडेटेड फॉर्मेट में लड़ाई करने का मतलब यह है कि जो मिलिट्री स्किल्स आपको होनी चाहिए, जो प्लानिंग का पॉइंट ऑफ व्यू आपको देखने को मिलता है, वो बहुत सिग्निफिकेंटली था sir, getting point, okay. The Rajput forces depended more on elephants, which were spectacular but very slow in comparing the horses that were used by the Turkish. आप देखिए ये चीज यहाँ पे लिखी गई है तमिलनाडु बोर्ड के अंदर। हाथी साम्राज्य बनाता भी है और हाथी साम्राज्य डुबाता भी है। ऐतिहासिक दृष्टिकोण से हाथी के ऊपर सवाल ऐसे तो पूछा नहीं है upsc ने, बट मेरा ये मानना है कि UPSC should ask a question on the elephant part as well. And with respect to the elephant part आपको ये चीज बड़ी प्रोमिनेंटली देखने को मिलेगी सर, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके, कि एलिफेंट है जो आपके मूवमेंट को अल्टीमेटली स्लो कर देते हैं। क्योंकि अगर आपको जल्दी जाना हो, से फॉर एग्जांपल 10 किलोमीटर्स आपके दूर आपका दुश्मन खड़ा हुआ है, अब 10 किलोमीटर के अंदर आपको जाना हो, ऑब्वियस है कि आप हाथी के ऊपर जाओगे तो बहुत टाइम लगेगा। अगर आप घोड़े के ऊपर जाओगे तो देयर इज एवरी पॉसिबिलिटी कि फटाफट पहुँच जाओगे। अगर आपको 1000 सैनिक लेके जाना है हाथी के ऊपर तो बहुत समय लग जाएगा, और आप घोड़े के ऊपर जाओगे कैवलरी के पॉइंट ऑफ से तो बहुत फर्क पड़ता है। इनफैक्ट घोड़े के ऊपर जो कैवलरी हुआ करती थी तुर्किश कैवलरी में, इसमें स्टिरप्स का बहुत यूज हो रहा था सर, है ना, समझे। Stirrups were actually kind of we can say the tools through which you can balance out your legs when keeping the footrest, है ना। आपने देखा होगा घोड़े के दोनों साइड के ऊपर आप जब पांव फंसाते हो उसको कहते हैं स्टिरअप आज के तारीख में। उसके कारण आपका बैलेंस बन पाता है। आप घोड़े के ऊपर खड़े रह के अगर आपको तीर वीर मारना हो, तलवार बलवार चलानी हो तो आप इजीली कर सकते हो। और ट्रेडिशनल बैटल्स में ये चीज़ बहुत फर्क पड़ रही थी क्योंकि आपके पास जब बहुत ही एडवांस कैवलरी होती है तो फर्क पड़ जाता है sir. Getting open, okay. So the Turkish horseman had a greater mobility and were skilled in mounted archery, मैंने आपको बताया सर, ठीक है। और हमारे राजा हाथी के ऊपर लड़ते रहे, उसके कारण एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हुआ। This was definitely military advantage which the Turks used very well against their enemies and emerged triumphant in the battles. आप देखिए कि हमारे rajput किंगडम्स की मिलिट्री वीकनेसेस आपको बहुत देखने को मिलेगी। ये मिलिट्री वीकनेसेस के अंदर प्लानिंग का अभाव आपको देखने को मिलता है, ये मिलिट्री वीकनेसेस के अंदर टैक्टिक्स का अभाव आपको देखने को मिलेगा, ये मिलिट्री वीकनेसेस के अंदर हमें एलिफेंट्स का यूज देखने को मिलता है। एंड वी विल सी कि हॉर्सेस का यूज या कैवलरी का जो उपयोग हमको देखने को मिल रहा है वो कम मिलता है सर, ठीक है, या बहुत ही मिनिमाइजेशन आपको मिलेगा sir. Getting over, okay. Rajput राजाओं की हार के कारण पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप समझने की कोशिश करिए तो एक वो ये भी था कि they were continuously under ethical warfare sir, okay. और मैंने आपको बताया एथिकल वॉरफेयर क्यों था, क्योंकि हमारे राजाओं को लग रहा था कि हम कोई भी कार्य करिए ये सब एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से होने चाहिए। अगर हम लड़ाई कर रहे हैं तो उसमें नियमों का पालन करेंगे, सुबह से शाम तक ही लड़ाई करेंगे, संध्या काल के बाद रात को कभी लड़ाई नहीं करेंगे। दुश्मन अगर वुंडेड है, घायल है तो उसको छोड़ दिया जाएगा, क्योंकि घायल शत्रु के ऊपर आक्रमण करके उसको मार देना एक पाप के समान था। आप देखिए तरेन की लड़ाई के अंदर 1191 में जब फर्स्ट बैटल ऑफ तरेन हुई तो Prithviraj Chauhan would have easily killed Muhammad Ghori. Ghori खुद वुंडेड था, वो घायल हो गया था, वो मरते मरते बच गया था। तो उस दौरान क्या prithviraj chauhan की सेना को नहीं पता था कि उनका दुश्मन जो उनके ऊपर आक्रमण करने आया है वो कमजोर हुआ है? पर हमारी सेना हमेशा एथिकल वॉरफेयर में लड़ाई करती है। इनफैक्ट आज भी आप देखिए Indian army ethical warfare use करती है। हम कभी भी फोर्स का यूज एक हद से ज्यादा नहीं करेंगे। दुश्मन जो फोर्स का यूज कर रहा है उसके प्रोपोर्शनल में हम लोग वॉर करते हैं। अगर कोई सरेंडर करने आ रहा है तो हम उसको कभी भी मारेंगे नहीं सर, ओके। आप देखेंगे तो वी विल सी कि इसमें एथिकल वॉरफेयर का बहुत बड़ा एक फर्क था सर, ओके। इसको इतिहास के पॉइंट ऑफ व्यू से धर्म युद्ध कहा गया है। धर्म युद्ध मतलब एक ऐसा युद्ध जो धार्मिक पॉइंट ऑफ व्यू से ड्यूटी बेस्ड है आप अपने ड्यूटीज से कभी भी विपरीत नहीं जाओगे, आप युद्ध के अंदर भी एथिक्स का फॉलो करोगे, आप ये ध्यान रखोगे कि कोई भी चीज एक हद से ज्यादा, कोई भी चीज एक हद से ज्यादा हम एक्सेस के अंदर ना करें सर। Getting my point? Okay, हमें ये भी देखने को मिल रहा है कि भारत के राजाओं के अंदर पॉलिटिकल वीकनेसेस या पॉलिटिकल यूनिटी का अभाव भी एक बहुत बड़ा फैक्टर था जिसके कारण राजपूत डायनेस्टीज हार गई। राजपूत डायनेस्टीज के अंदर यूनिटी नहीं थी। आप देखिए गजनी के आक्रमण के समय पे भी ये हुआ, and we will also find कि पॉलिटिकल यूनिटी का लैक होना, not having the political unity was also one of the major points and major issues through which we will see the decline of the Rajput dynasties will take place. हमारे राजपूत डायनेस्टीज के पॉइंट ऑफ व्यू से या घोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ये भी देखना है कि Ghori was fighting for his foreign और we can say for his fighting for his life sir, ठीक है ना, समझे। घोरी की सेना को ये चीज बड़ी क्लियर कट पता थी कि वो अपनी जीवन के लिए लड़ाई कर रहे हैं, अगर यहाँ पे मारे गए तो देयर इज एवरी पॉसिबिलिटी कि उनकी बॉडी को भी कोई अफगानिस्तान नहीं भेज पाएगा। ये गोरी और गजनी जीते ना, उसके पीछे का कारण था बड़ा जुनूनी लोग था ये लोग सर, ठीक है ना, समझे। जुनूनी लोग होने का मतलब ये है कि इनके दिमाग में एक जुनून भरा हुआ था कि we have to win at any cost, है ना, समझे कि नहीं समझे। हमें जीतना है, कोई भी वी विल सी कि, अ, कोई भी उसका परिणाम हो जाए सर, ठीक है। And win at any cost के पॉइंट ऑफ व्यू से इन लोगों ने कोई भी रूल्स को फॉलो नहीं किया था सर, ठीक है ना, समझे। इनके यहाँ कोई एथिकल वॉरफेयर का कंसेप्ट नहीं था। इनके यहाँ पे ऐसा नहीं था कि भाई हम, अ, कोई कमजोर दुश्मन के ऊपर आक्रमण नहीं करेंगे या घायल शत्रु के ऊपर आक्रमण नहीं करेंगे, हम संध्याकाल के बाद आक्रमण नहीं करेंगे, दुश्मन के पीछे से मतलब बैक के ऊपर वार नहीं करेंगे, फ्रंट वॉरफेयर करेंगे, ऐसा कोई नियम नहीं था सर। ओके, गोरी के लिए ऐसा था कि winning at any cost, okay ना, परिणाम कुछ भी आए हमें जीतना है सर, गेटिंग ऑन पॉइंट। ओके, ऊपर से ये कॉन्स्टेंटली अपने आप को इम्प्रोवाइज करते रहे सर, है ना। Improvisation is also one of the major points where we will see the Ghurid military had a success, okay ना, समझे। तो घुरिड मिलिट्री के लिए एक सक्सेस ये भी रहा कि वो अपने आप को इम्प्रोवाइज करते रहे, ये अपने आप को बदलते रहे। इनके बदलने के कारण भी हमें ये पता चल रहा है कि इन्होंने अपने आप को अपडेट किया। आप देखिए कि जब फर्स्ट बैटल ऑफ तरेन हुई और उसके बाद सेकंड बैटल ऑफ तरेन हुई, इस दौरान एक साल में कंटिन्यूसली घुरी ने अपने मिलिट्री स्ट्रेटजीज को वर्कआउट किया। उसने देखा कि कहाँ-कहाँ चीज़ों के अंदर बदलाव किया जा सकता है, कहाँ-कहाँ चेंजेस लाया जा सकता है, कहाँ-कहाँ मेरी कमजोरी है उसको मैं बदल सकता हूँ सर। ओके, वो सब कुछ चीज़ें घोरी कर रहा है sir continuously sir, getting on point. Okay, तो this is also one of the factors where we will see कि घोरी की सेना को पता था, in fact they were more of religious war sir, है ना, समझे। इनको ऐसा भी था कि ये उनकी पॉलिटिकल वॉर के साथ साथ एक प्रकार का धर्म युद्ध है सर। ओके, ये लोग आते थे ना तो they will always proclaim the call for jihad sir, है ना, समझे। जैसे बाबर आया तो बाबर ने कहा मैं जिहाद कर रहा हूँ, मैं धर्म युद्ध कर रहा हूँ एक प्रकार के सर, ठीक है ना। मेरी फाइट अकेले की फाइट नहीं है, ये मेरे पर्सनल रिलीजन की भी कॉन्क्वेस्ट है सर, है ना। It's a war and it's a conquest of the Islamic religion as well sir, getting a point. Okay, तो इसमें हमें ये पता चल रहा है कि ऑब्जेक्टिव अलग है। इसकी सेना के अंदर हम लोग जरूर से दाद देंगे, इनकी मिलिट्री एडवांटेजेस इनको बहुत थे सर, है ना। ये मिलिट्री एडवांटेजेस के अंदर इनके ऑफिशियल्स और इनके स्लेव्स का बहुत ही महत्व था सर, ठीक है। देखिए ये सेंट्रल एशिया की जितनी भी डायनेस्टी थी, खास करके दिल्ली के सुल्तान के समय की, नेक्स्ट क्लास के अंदर देखेंगे कि slaves became a very important organisation and the slaves were the ones actually who used to run the show. Muhammad Ghori जो है उसके दो गुलामों ने नॉर्थ इंडिया और ईस्ट इंडिया जीता उसके लिए। एक था कुतुबुद्दीन ऐबक और तीसरा था बख्तियार खिलजी। इसके सिवाय याकूत करके एक गुलाम था जो अफगानिस्तान में बैठा उसके बाद, और कुबचा करके एक और गुलाम था जो मुल्तान की तरफ बैठता है। घोरी का कोई संतान नहीं था। इनके संतान ना होने के बावजूद भी इन्होंने गुलामों की मदद से अपने शासन को चलाया और ये गुलामों ने उनको बहुत हेल्प किया in the consolidation and expansion of empire. तो हमें ये पता चल रहा है कि भारत के खास करके राजपूत डायनेस्टीज के बीच में जो वी विल सी की वीकनेसेस थी वो पॉलिटिकल यूनिटी का अभाव बहुत बड़ी वीकनेस थी सर, है ना, समझे। और आर्मी के अंदर अपडेशन नहीं होना, ये भी मैं कहूँगा कि एक बहुत बड़ी वीकनेसेस आपको मिलेगी। तो सोलंकी, परमार, चंडेल, गढ़वाल एंड चौहान सर, है ना, समझे। चौहान जिनके साथ ये घोरी की लड़ाई हुई थी, ये सब के सब ग्रेजुअली टूट गए। टूटने का मतलब ये है कि हमें ये देखने को मिल रहा है कि जैसे जैसे समय आगे जाएगा वैसे वैसे इनके डिक्लाइन फेज की शुरुआत होगी सर, है ना। जैसे चंडेल वंश है उसका भी डिक्लाइन हो जाएगा, परमार डायनेस्टी का भी डिक्लाइन हो जाएगा, वी विल सी चौहानों का भी डिक्लाइन हमको देखने को मिलता है सर, गेटिंग पॉइंट। ओके, तो over a period of time ये सब की सब राजपूत डायनेस्टीज की डिक्लाइन हुई। ये राजपूत डायनेस्टी में चंडेलों के बारे में याद रखना, क्योंकि चंडेल वंश के बारे में ये एनसीईआरटी या तमिलनाडु बोर्ड के अंदर ये बॉक्स दिया हुआ है अबाउट द खजुराहो टेम्पल, है ना। तो the world famous Khajuraho temple consisting of many temples including the Lakshman temple, the Vishwanath temple and the Kandariya Mahadev temple was built under the Chandel kings of Bundelkhand who ruled from Khajuraho sir, है ना। तो आपको ये सवाल आ सकता है कि which temples are located in the Khajuraho complex. Khajuraho complex consists of Lakshman temple, Vishwanath temple and Kandariya Mahadev temple. In fact it is also a UNESCO World Heritage Site sir, है ना, समझे।
तो होपफुली आपको आज के क्लास के अंदर चीजें समझ में आई और मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि how Bakhtiyar Khilji, Qutubuddin Aibak and eventually we will see कि Muhammad Ghori was able to establish his consolidation because of weaknesses of the Indian kings and certain positive points in favor of Ghori. और यहाँ से ही दिल्ली के सुल्तान की शुरुआत होगी। ये दिल्ली के सल्तनत की कैसे शुरू हुई तो इसको नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़ाऊंगा, पर खाली ओवरव्यू देते हुए आज के क्लास को खत्म कर रहा हूँ। ओवरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको खाली बताने की कोशिश कर रहा हूँ होगा क्या सर। ओके, तो घोरी जब कन्नौज की लड़ाई किया और कन्नौज को उसने 1194 के अंदर इसको हराया, क्या कहते हैं जयचंद को, उनको हराने के बाद घोरी ने दो सेनापतियों को अपॉइंट किया जो उसके गुलाम थे। एक था कुतुबुद्दीन ऐबक जो नॉर्थ इंडिया को कंसोलिडेट करेगा और दूसरा था बख्तियार खिलजी सर। ओके, और हुआ क्या कि घोरी वापिस अफगानिस्तान चला गया आफ्टर दिस इवेंट, है ना। Over a period of time Ghori की मृत्यु हुई 1206 में। कैसे मृत्यु उसको कल पढ़ेंगे। 1206 में जब उसकी मृत्यु हुई तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो घोरी का गुलाम था उत्तर भारत के अंदर, जो उसको छोड़ के गया था सेनापति के रूप में, गवर्नर के रूप में, ये कुतुबुद्दीन ऐबक घोरी के गुलाम के नाते अपने आप को इंडिपेंडेंट करेगा और यहां से ही शुरुआत होगी स्लेव डायनेस्टी की, जिसे हम लोग आगे के क्लास के अंदर देखने की कोशिश करेंगे कि कैसे गुलाम वंश मामलुक सुल्तानों की शुरुआत हुई और स्लेव डायनेस्टी कैसे सत्ता के ऊपर आई। सर समझ में आया कि नहीं आपको? तो आज इतना रखते हैं, let us conclude the class today. मैंने आपको समझाने की कोशिश की है कि how the different different dynasties has come to power and how the Ghori dynasty had actually established their based in India sir. Okay, तो नेक्स्ट क्लास के अंदर आऊंगा तब इसके ऊपर और चर्चा करेंगे। मैं आपको फिर से वेलकम करता हूँ, आप हमारे unacademy के एप्लीकेशन के ऊपर जुड़िए, हमारे लाइव क्लासेस में आइए, बहुत मजा आएगी। You can use this code P N live, ये कोड को यूज करिए एंड 50% डिस्काउंट अभी आपको मिल रहा है पी एन लाइव। आप कोई भी unacademy का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो, ये कोड को जरूर से यूज करेगा। मैं आपके साथ लाइव क्लास में इंटरेक्ट कर पाऊंगा, आपकी डिबेट्स, आपकी जो भी डिस्कशंस है, क्वेरीज है, वो ले पाऊंगा। सबसे बेस्ट पार्ट है हमारी unacademy एप्लीकेशन के ऊपर, वो है audio discussions. So I can also talk with the students in a two way conference system. तो अगर आपकी कोई भी क्वेरी होगी तो मैं लाइव क्लास में वो भी आपकी एड्रेस कर पाऊंगा सर। ओके, और बहुत मज़ा आएगी, बहुत ही बहुत ही मैं कहूँगा कि एंजॉयफुल लर्निंग हमारी होती है एप्लीकेशन के ऊपर। तो आप जुड़िए, we have got the best interface when it comes to students and teacher interacting. आपको लगेगा ही नहीं कि आप ऑनलाइन एजुकेशन में हो सर। ओके, और मेरी वर्ल्ड history की नई बैच शुरू हो रही है सितंबर की 1 तारीख से, है ना, या फर्स्ट वीक से ही, तो आप इसमें ज़रूर से जुड़िए, है ना, समझे, बहुत लाभ होगा आपको। एंड आपकी upsc की तैयारी की आगे की जर्नी की गारंटी हम देंगे कि भाई आपको इतना रॉक सॉलिड प्रिपरेशन कराएंगे, फिर हम देखेंगे कि भाई आपका सिलेक्शन कैसे नहीं होता है। Please do like, share and subscribe to this platform.
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में I try to make sure कि इसकी प्ले लिंक या इसकी प्लेलिस्ट अवेलेबल करवाई जाए। आप या गूगल कर दीजिएगा, एक पिछली बैच के अंदर या पिछले क्लास के अंदर किसी स्टूडेंट ने कमेंट किया है कि सर प्लेलिस्ट नहीं मिल रहा है, कहाँ पे है, तो आप खाली pratik nayak यूट्यूब के ऊपर ही pratik nayak ancient history Tamil Nadu board search करिएगा, you will get the playlist, है ना। ये सब लेक्चर्स को भी मैं उसमें ऐड करवा देता हूँ सो दैट हमारी कंटिन्यूटी इसके अंदर से रहे सर, है ना। तो please do like share and subscribe. नीचे कमेंट्स करके अंदर बताइएगा कि कैसा आपको लगा आज का सेशन। कल हम लोग दिल्ली सल्तनत की शुरुआत करेंगे और rajput डायनेस्टीज के पतन हमने आज के क्लास के अंदर देख लिए हैं। Let's crack it. जय हिंद, thank you very much.